हेलो दोस्तों, मिशन गवर्नमेंट जॉब के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज मैं आपको जीके के वो क्वेश्चन कराऊंगी जो हाल फिलहाल के अंदर न्यूज़ में थे और कहीं ना कहीं ये हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो आपका एसएससी हो, रेलवे हो, स्टेट लेवल कोई एग्जाम हो या फिर BANKING हो, सबके लिए ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। पूरी वीडियो सुनना, वीडियो सुनने के बाद अगर आपको अच्छी लगे वीडियो और अगर आपको लगे कि कुछ न्यू क्वेश्चन है जो कि पेपर में आते हैं और हमें लगता है पता नहीं कहाँ से क्वेश्चन आ गए हैं, अगर आपको पसंद आए तो ही वीडियो को लाइक करना। ओके, तो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, जानवरों का पहला डीएनए बैंक कहाँ खुला है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, न्यूज़ के अंदर ये था इसलिए मैंने ये क्वेश्चन इंक्लूड किया है। तो जानवरों का पहला डीएनए बैंक कहाँ खुला है? आंसर आ जाएगा इसका यूपी के बरेली के अंदर। याद रखना है आपने, स्टेट का नाम क्या है? यूपी है। और यूपी में ये कहाँ ओपन हुआ है? तो ये बरेली में ओपन हुआ है। उत्तर प्रदेश भारत का वो राज्य है, वो स्टेट है जो 2011 की जनगणना के अनुसार जहां पर सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है। अगर पूछे जनसंख्या के अनुसार भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, 2011 की जनगणना के अनुसार है तो यूपी आंसर देना है। और सबसे कम जनसंख्या कहाँ पर है 2011 की जनगणना के अनुसार, तो सिक्किम आंसर देना है। दो क्वेश्चन ये याद रखने हैं आपने। ये एडिशनल वो क्वेश्चन है जो कि चेंज नहीं होते हैं, जब तक दोबारा जनगणना नहीं होती तब तक ये चेंज नहीं होंगे, और जब तक दोबारा जनगणना होगी तब तक हमें इतनी मेहनत करनी है कि हमारा एग्जाम क्लियर हो जाए ताकि हमें न्यू डेटा याद ना करना पड़े, ठीक है। और अगर एरिया के हिसाब से हम बात करें तो एरिया के हिसाब से तो फिक्स ही रहेगा। भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है जहां पे सबसे ज्यादा एरिया है, तो आंसर क्या आ जाएगा? राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है भी? जयपुर है। और सबसे छोटा कौन सा है एरिया के अनुसार, तो गोवा है। और गोवा की कैपिटल क्या है, तो गोवा की कैपिटल है पणजी। कैपिटल तो आपको रटी होनी चाहिए, एकदम टिप्स पे होनी चाहिए। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है भी? लखनऊ है। और बहुत बार पेपर के अंदर ये पूछा गया है और मैंने अपनी वीडियो में आपको बता भी रखा है लखनऊ कौन सी नदी के किनारे है, तो लखनऊ गोमती नदी के किनारे है, ठीक है। तो चार स्टेट के नाम आए हैं यहाँ पे। जनसंख्या में सबसे बड़ा यूपी है और सबसे छोटा सिक्किम है। सिक्किम की कैपिटल क्या है? गंगटोक है। एरिया में सबसे बड़ा राजस्थान है, राजस्थान की कैपिटल जयपुर है। सबसे छोटा गोवा है, गोवा की कैपिटल पणजी है। और लखनऊ कौन सी नदी के किनारे है, तो लखनऊ गोमती नदी के किनारे है। आगे समझ में, तो इतना आपको याद रखना है, ठीक है। भारत का पहला हाथियों का अस्पताल कहाँ खुला है, ये भी न्यूज में था इसलिए मैंने ये क्वेश्चन इंक्लूड किया है। ये पहला है इसलिए ये आपको हमेशा के लिए याद होना चाहिए जब तक आप कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। तो भारत का पहला हाथियों का अस्पताल खुला है यूपी के आगरा के अंदर। सेम दो क्वेश्चन मैंने लिए हैं, दोनों आपको याद रखना है। जानवरों का पहला डीएनए बैंक और भारत का पहला हाथियों का अस्पताल।
एक यूपी के बरेली में है और दूसरा यूपी के आगरा में है। अब आगरा कौन सी नदी के किनारे है अभी? तो आगरा और दिल्ली दोनों कौन सी नदी के किनारे है? यमुना नदी के किनारे हैं। और गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो वो भी यमुना नदी है। आगे समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा DRDO. DRDO तो डेली न्यूज़ में आता ही रहता है, तो DRDO की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए आपको। Defence research and development organisation इसकी फुल फॉर्म है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1958 में हुई थी। जो स्टूडेंट DRDO के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आज नहीं कल जैसे ही कोरोना वायरस जो है उसके ऊपर काबू पाया जाएगा या हालात सुधरेंगे वैसे एग्जाम ज़रूर होंगे। बहुत सारे एग्जाम्स के रिजल्ट भी आ रहे हैं। RRB PO और CLERK जो कि BANKING के एग्जामिनेशन है उनका नोटिफिकेशन भी आ चुका है। तो आपने तैयारी छोड़नी नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा आपको पता है बेरोजगारी कितनी ज़्यादा हो गई है। तो आप लोगों ने तैयारी करते रहना है ताकि जैसे ही कोई मौका आए आपके सामने, कोई एग्जामिनेशन हो, उस टाइम हमें ये नहीं होना चाहिए कि एग्जाम आ गया और हमें तैयारी नहीं है। तो इसलिए आपको रेगुलर तैयारी करनी है। और बहुत जल्दी मैं आप लोगों के लिए एक नई सीरीज़ लेके आऊँगी जिसके अंदर मैं आपको वीकली करंट अफेयर कराऊंगी। वीकली करंट अफेयर का मतलब होता है जैसे जुलाई फर्स्ट वीक, जुलाई फर्स्ट वीक में यानी 1 जुलाई से लेकर 7 जुलाई तक जितने करंट अफेयर के क्वेश्चन बनेंगे वो सारे मैं आपको एक ही वीडियो में कवर कराऊंगी। डेली वीडियो नहीं मिलेगी, वीकली करंट अफेयर की आपको वीडियो मिलेगी और आप लोगों को बहुत पसंद आएगी वो वीडियो और बहुत कुछ आप लोगों को सीखने के लिए भी मिलेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, बाराबती स्टेडियम कहाँ पर है? अब स्टेडियम तो फिक्स ही होते हैं, तो बाराबती स्टेडियम कहाँ पर है? जैसे आपको पता होना चाहिए कि आ, कई नेम भी है स्टेडियम के जो चेंज हो चुके हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं दिल्ली में, दिल्ली में एक फिरोज शाह कोटला स्टेडियम है, आपने सुना होगा। अरुण जेटली जी की डेथ के बाद जो है फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का जो नाम है वो किसके नाम पर रखा गया था, उसका नाम चेंज करके अरुण जेटली स्टेडियम रख दिया गया था। ठीक है, तो आपको याद होना चाहिए इस प्रकार से। बाराबती स्टेडियम कहाँ पर है? तो बाराबती स्टेडियम उड़ीसा में है, पता होना चाहिए आपको। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? तो उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर। ओके, और उड़ीसा के वर्तमान में सीएम कौन है अभी? नवीन पटनायक है। और गवर्नर कौन है? गणेशी लाल है। अगर आप इन फ्यूचर वीडियो सुन रहे हो तो आप लोगों को थोड़ा ध्यान होना चाहिए। मैं ये वीडियो बना रही हूँ 9 जुलाई 2020 को मैं ये वीडियो बना रही हूँ। अगर आप बाद में वीडियो सुन रहे हो तो सीएम और गवर्नर आप ज़रूर उस टाइम के आप अपडेट रहा करो। वैसे भी मैं करंट अफेयर की जो सीरीज़ लेके आऊँगी उसके अंदर आपको सीएम और गवर्नर अपने आप पता चल जाएंगे। तो उड़ीसा की कैपिटल, सीएम और गवर्नर तीनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और कोणार्क का सूर्य मंदिर इंपॉर्टेंट है, ये भी न्यूज़ में था। कोणार्क का सूर्य मंदिर भारत के किस राज्य में है? सन टेम्पल, सन टेम्पल किस राज्य में है? तो वो भी उड़ीसा के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, cricket world cup the Indian challenge के लेखक कौन है? आप चाहे एसएससी का पेपर दो, चाहे बैंक का दो, या आपने अगर सीबीएसई जूनियर असिस्टेंट का पेपर दिया है तो उसमें भी एक बुक पूछी गई थी द थर्ड पिलर। तो ये मैंने आपको क्वेश्चन कराया भी हुआ है, द थर्ड पिलर के लेखक का नाम क्या है। अगर आपने किया हुआ है तो नीचे मुझे कमेंट करके इसका आंसर जरूर बताना। तो cricket world cup the Indian challenge के लेखक कौन है, बुक पेपर में जरूर पूछी जाती है। ये एक बुक का नाम है the cricket world cup द इंडियन चैलेंज के लेखक कौन है? तो आशीष रॉय जो है उन्होंने ये वाली पुस्तक लिखी है। ओके, ये करंट की है तो आपको ये याद होनी चाहिए क्योंकि बहुत ज़्यादा पुरानी चीज़ें नहीं पूछी जाती। अब करंट अफेयर हर पेपर में पूछा जाता है, चाहे वो सुपर टेट हो या कोई भी एग्जाम हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमित पंघाल किस खेल से संबंधित है? तो बॉक्सिंग से है, और बॉक्सिंग से आपको एक कप भी याद रखना है, किंग कप। किंग कप किस खेल में दिया जाता है? तो किंग कप दिया जाता है बॉक्सिंग के अंदर। ठीक है, भारत की पहली social media super application alignments में, अलाइनमेंट्स कुल कितनी भाषाओं में है? आपने ये एप्लीकेशन का नाम सुना होगा, हाल फिलहाल में ये लॉन्च हुई है। अगर आप लोग प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड करके देखोगे तो मैंने यहाँ पे ये पूछा है कुल कितनी भाषाओं में है, याद रखना है ये कुल कितनी भाषाओं में है, दस भाषाओं के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन STATIC GK से है ये भी हमारा, मित्र शक्ति और स्लीनेक्स एक्सरसाइज भारत और किस देश के बीच होती है? दो एक्सरसाइज का नाम है ये, मित्र शक्ति और स्लीनेक्स। जैसे hand in hand exercise, hand in hand exercise Bharat और किस देश के बीच होती है? अभी भारत और चाइना के बीच होती है। एक्सरसाइज का मतलब क्या होता है? भारत की तीन सेनाएं होती है, जल सेना, थल सेना और वायु सेना। ये तीनों की तीनों सेनाएं पहले से आपस में प्रैक्टिस करती है ताकि अगर युद्ध के हालात बने तो एक देश जो है वो दूसरे देश को कॉर्पोरेट कर पाए। तो मित्र शक्ति जो श्रीलंका एक्सरसाइज भारत और किस देश के बीच होती है? तो भारत और श्रीलंका के बीच होती है, ये आपको याद रखना है। श्रीलंका की कैपिटल क्या है भी? श्रीलंका की कैपिटल कोलंबो है और जयवर्धनापुरा कोटा है। दो कैपिटल है, एक कॉमर्शियल है, दूसरी एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। और श्रीलंका में वर्तमान में मुद्रा क्या चलती है वहाँ पे? तो रुपी चलती है, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास गेटिंग कॉम्पिटिटिव, एक और बुक का नाम है getting competitive a practitioner guide for India के लेखक कौन है? जितनी भी अगर आप करंट अफेयर सुनोगे तो आप लोगों को बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा। उसके अंदर जितनी भी स्कीम्स होगी, जैसे मध्य प्रदेश ने अब तक कम से कम बीस स्कीम लॉन्च कर दी है कोरोना वायरस में, जितनी स्कीम होगी उसकी वीडियो मैं आपको अलग से दूंगी, जो हाल फिलहाल में बुक आएगी उसकी वीडियो मैं आप लोगों को अलग से दूंगी। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगी जो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूँगी आगे। Getting competitive a practitioner guide for India के लेखक कौन है? तो आर सी भार्गव है इस बुक के लेखक, आप लोगों को याद होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारे पास payment bank. Payment bank open करने के लिए मिनिमम कैपिटल कितनी चाहिए? यानी अगर किसी ने अपना पेमेंट बैंक खोलना है, अकाउंट खोलना नहीं, जैसे पेमेंट बैंक में आपने सुना होगा एयरटेल पेमेंट बैंक होता है, जियो पेमेंट बैंक होता है, इस प्रकार से अगर आपको पेमेंट बैंक खोलना है तो उसको ओपन करने के लिए मिनिमम कैपिटल कितनी चाहिए? सौ करोड़ रुपए चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और स्मॉल फाइनेंस बैंक ओपन करने के लिए मिनिमम कैपिटल कितनी चाहिए? आपने सुना होगा A U small finance bank, आपने नाम सुना होगा। तो पेमेंट बैंक भी होते हैं और स्मॉल फाइनेंस बैंक भी होते हैं। तो स्मॉल फाइनेंस बैंक ओपन करने के लिए मिनिमम कैपिटल चाहिए दो सौ करोड़ रुपए, ठीक है। अब आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, अगर किसी ने पेमेंट बैंक ओपन कर लिया, अगर वो अपने पेमेंट बैंक को स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट करना चाहता है तो उसको कितने साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ये आपके लिए क्वेश्चन है। जल्दी से इस क्वेश्चन का नीचे मुझे कमेंट कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को नेशनल पार्क के रूप में अपग्रेड करने का निर्णय लिया गया है। यह भारत के किस राज्य में है? यानी देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो अब नेशनल पार्क बन जाएगा आगे, ये डिसाइड किया गया है। तो ये भारत के किस राज्य में है? तो ये असम के अंदर है। असम की कैपिटल क्या है भी? दिसपुर है, ये आपको याद रखना है। और सबसे ज़्यादा चाय भारत में कहाँ होती है? तो असम में होती है। और सबसे ज़्यादा कॉफ़ी पूछी जाए कहाँ होती है? तो सबसे ज़्यादा कॉफ़ी कर्नाटक में होती है। सबसे ज़्यादा गन्ना पूछा जाए कहाँ होता है? तो सबसे ज़्यादा गन्ना होता है यूपी के अंदर। सबसे ज़्यादा केसर पूछा जाए कहाँ होता है? तो वो होता है जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर अब भारत का राज्य नहीं है, ये आपको याद रखना है। भारत में टोटल अट्ठाईस ही राज्य हैं। जम्मू कश्मीर में धारा 370 हटाने, हटाने के बाद जम्मू कश्मीर को दो यूनियन टेरिटरी में डिवाइड कर दिया गया था, एक जम्मू कश्मीर और दूसरी लद्दाख। तो ये हमारे आज के क्वेश्चन थे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को शेयर ज़रूर करना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। Thank you.